Hello guys, welcome back to my YouTube channel make maths easy. Guys, पिछला वीडियो मैंने जो अपलोड किया था वो उसमें थोड़ी सी वॉइस क्वालिटी इतनी अच्छी नहीं थी, तो मैंने इसको रिमूव कर दिया और दोबारा से मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। हो सकता है इसमें आवाज़ अच्छी आए। और तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखो, वाक्य से आपके एग्ज़ाम में एक से दो क्वेश्चन आते रहते हैं। कोई भी एग्ज़ाम ले लो, चाहे वो यूपी टेट हो या यूपी लेखपाल हो, यूपी की जितनी भी परीक्षाएं होती हैं उनमें वाक्य से प्रश्न आपसे पूछ लेता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देख लेते हैं इसकी परिभाषा क्या होती है। पदों का जो सार्थक मेल होता है उसे हम क्या कहते हैं, वाक्य कहते हैं। अब इस परिभाषा को समझने के लिए सबसे पहले हमें समझना पड़ेगा कि पद क्या होता है। तो पद को समझने के लिए समझो, देखो जैसे आपने वर्ण के बारे में पढ़ा होगा तो वर्ण हमारे क्या होते हैं, जैसे का, मा और ला, ये हमारे वर्ण हो गए। वर्णों को अगर हम मिला दें तो क्या बन जाता है, शब्द बन जाता है। जैसे हमने मिलाया का, मा, ला, कमल, ठीक है। तो शब्द भी वो कहलाता है जो सार्थक हो, मतलब जो जिसका अर्थ कुछ निकले। अब जैसे हमने ला मक लमक कर दिया तो लमक का कोई अर्थ नहीं निकलेगा, यानी निरर्थक है, तो कहने का मतलब ये शब्द नहीं कहलाएगा। शब्द क्या होता है, जिसका कोई अर्थ निकले, ठीक है। अब देखो, वर्ण समझ लिया, शब्द समझ लिया। शब्द क्या होता है, शब्द में अगर हम विभक्ति जोड़ दें, विभक्ति को जोड़ दें तो वो पद बन जाता है। जैसे कमल का फूल, तो यहाँ पे का हमने विभक्ति जोड़ दी है, तो ये कमल का फूल, ये तीनों मिलाकर के क्या बन गया, ये पद बन गया। तो जब शब्द के साथ विभक्ति जुड़ जाती है तो उसे हम क्या कहते हैं, पद कहते हैं। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट है हमारा वाक्य। वाक्य में देखो, वाक्य क्या होता है, मैंने बताया पदों का सार्थक समूह, इससे पहले मैंने डिस्कस किया था। अब देखो यहाँ पर कमल जल में खिलता है, तो कमल यहाँ पे क्या हो गया है, पद हो गया। जल में खिलता है दूसरा पद हो गया। तो पदों को हमने जोड़ दिया, पदों को जोड़ करके जो बना वो हमारा कहलाता है वाक्य, ठीक है। अब पदों के सार्थक समूह से क्या मतलब है, मतलब यह है कि अगर आप पदों को जोड़ रहे हो और उसका सार्थक अर्थ निकल रहा है तभी वो वाक्य कहलाएगा। ऐसा थोड़ी ना, जैसे मैं यहाँ पे इसको ऐसे भी कर सकता था, जल कमल में खिलता है, तो बताओ जल कमल में खिलता है, इसका क्या अर्थ निकलेगा, इसका कोई अर्थ निकलेगा? कोई अर्थ ही नहीं है, तो इसका मतलब वो वाक्य नहीं कहलाएगा। वाक्य वो तभी होगा पदों का ऐसा सार, ऐसा समूह जो सार्थक हो, ठीक है, जो इसका जिसका कुछ अर्थ निकले तो वो वाक्य कहलाता है। समझ गए होंगे। अब देखो यहाँ पर वाक्य के दो अंक होते हैं, उद्देश्य और विधेय। उद्देश्य को हम कर्ता कहते हैं और विधेय को हम क्या कहते हैं, एक तरीके से क्रिया कह देते हैं। उद्देश्य का हम विस्तार करें तो कर्ता के लिए जो भी शब्द उपयोग कहते हैं, उपयोग होते हैं, कर्ता के लिए उपयोग होने वाले शब्द वो क्या कहलाते हैं, उद्देश्य कहलाते हैं। और क्रिया के लिए प्रयोग होने वाले शब्द क्या कहलाते हैं, विधेय कहलाते हैं। ये चीज आपको समझना चाहिए।
नेक्स्ट है हमारा वाक्य के तत्व। वाक्य के जो तत्व होते हैं वो छह होते हैं, ये इंपॉर्टेंट चीज है। कौन कौन से हैं? योग्यता, क्रमबद्धता, स्पष्टता, सन्निधि या निकटता, आकांक्षा, अन्वय या मेल। अब देखो इनका मतलब क्या होता है। वाक्य एक वाक्य तभी कहलाएगा, वो शुद्ध वाक्य तभी होगा जब उनमें ये सब छह चीजें होंगी। क्या क्या है देखो, योग्यता। योग्यता का मतलब क्या होता है इसको समझो। देखो जैसे मैंने यहाँ लिखा है अग्नि से पौधे सींचे जाते हैं, तो अब मुझे बताओ क्या अग्नि से पौधे सींचे जाते हैं, क्या ये वाक्य योग्य है? नहीं है योग्य। क्यों? क्योंकि अग्नि से पौधे सींचे नहीं जाते हैं, वो तो पानी यूज होता है इसकी जगह पे, तो इसीलिए ये जो है वाक्य योग्य नहीं है। इसीलिए यहाँ पे एक चीज इंपॉर्टेंट होनी चाहिए वाक्य को होने के लिए, उसमें योग्यता होनी चाहिए, ठीक है। तो ये वाक्य नहीं कहलाएगा। नेक्स्ट है क्रमबद्धता। जैसे रावण ने राम को मारा, अब बताओ ये इसमें क्रमबद्धता है? राम ने रावण को मारा था या रावण ने राम को मारा था? तो यहाँ पर आपको पता है कि रावण ने राम को मारा था, तो यहाँ पे क्रमबद्धता नहीं है, इसीलिए ये क्या हो गया, अशुद्ध हो गया। नेक्स्ट है स्पष्टता। जैसे खाता है, अब मुझे बताओ कि क्या खाता है, कौन खाता है, कुछ स्पष्ट हो रहा है आपको? स्पष्ट नहीं हो रहा है, तो ये हो जाएगा स्पष्टता। नेक्स्ट है सन्निधि। सन्निधि को हम कहते हैं निकटता भी कहते हैं। जैसे राधा, और हमने यहाँ पे बहुत सारी जगह छोड़ दी, फिर गीत, फिर बहुत सारी जगह छोड़ दी, फिर गाती है। अब यहाँ पे देखो कितना कितना गैप हम लिख करके लिख रहे हैं, तो बताओ गैप करके लिखते हो आप किसी वाक्य को? नहीं लिखते हैं, ठीक है। तो कहने का मतलब यह है वाक्य में सन्निधि मतलब निकटता होनी चाहिए। ये ऐसा नहीं है कि बिल्कुल बहुत दूर दूर लिख दिया आपने, पता है, एक प्रॉपर डिस्टेंस होनी चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट है आकांक्षा। आकांक्षा देखो यहाँ पे आकांक्षा का मतलब होता है अर्थ, ठीक है। अब यहाँ पे देखो अर्थ या इच्छा। अब यहाँ देखो राजा दशरथ के चार थे, अब मुझे बताओ कोई अर्थ निकल रहा है इसका, क्या थे चार? यहाँ पे राजा दशरथ के चार पुत्र होता तब तो कुछ समझ भी पाते, तो यहाँ पर ये आकांक्षी नहीं है वाक्य। नेक्स्ट देखो अन्वय। अन्वय में क्या होता है? अन्वय का मतलब होता है मेल। जैसे वाक्य में कर्ता, कर्म और क्रिया के लिंग, वचन और पुरुष तथा कारक में मेल होना आवश्यक है। जैसे मैंने यहाँ पे लिखा कि राहुल रोटी खाती है, राहुल रोटी खाती है, राहुल स्कूल जाती है, तो बताओ कोई इसका मतलब कुछ मेल मिल रहा है? बताओ हम यहाँ पे पुल्लिंग यूज कर रहे हैं, क्रिया हम लगा रहे हैं, मतलब जो हमारी जो क्रिया आ रही है वो कैसी आ रही है, स्त्रीलिंग की लगा रहे हैं, खाती है। तो कहने का मतलब यह है कि जो मेल होना चाहिए वो वाक्य में होना चाहिए, वो कर्ता, क्रिया, कर्म, लिंग और पुरुष का मेल यहाँ पर आवश्यक होता है। नेक्स्ट हम पढ़ लें कि उद्देश्य और विधेय क्या होता है। एक्चुअली जैसे मान लीजिए हमने यहाँ पे एक एग्जाम्पल ले लिया, राधा अध्यापिका है। अब इसमें आपको बताना कौन सा उद्देश्य है कौन सा विधेय है। तो यहाँ पर आप देखोगे कि यहाँ पर जो राधा है, जो कर्ता होता है वो हमारा उद्देश्य होता है, और जो कर्ता के विषय में जो कुछ भी कहा जाता है वो क्या है, हमारा विधेय होता है।
ठीक है, तो ये चीज हो गई। मतलब वाक्य में जिसके बारे में कुछ भी कहा जाए तो वो उद्देश्य होता है, ठीक है, और कर्ता के विषय में कुछ भी कहा जाता है वो विधेय होता है। तो यहाँ पे कर्ता क्या है? राधा। राधा के बारे में कहा गया तो राधा उद्देश्य हो गई, और राधा के बारे में जो कुछ भी कहा जाए वो विधेय हो गया। तो छात्र कक्षा में पढ़ रहे हैं, तो मुझे बताओ यहाँ पे छात्र, छात्र क्या हो गए? उद्देश्य हो गए, और कक्षा में पढ़ रहे हैं तो वो विधेय हो गया। इसी तरीके से देखो, श्रमिकों ने लकड़ियां काट दी हैं, तो श्रमिकों ने लकड़ियां काट दी हैं, तो यहाँ पे श्रमिक क्या हो गए? श्रमिक हो गए आपके उद्देश्य, और लकड़ियां क्या हो गई? लकड़ियां काट दी हैं, विधेय हो गया। छात्र मैदान में खेल रहे हैं, तो छात्र क्या हो गया यहाँ पर? उद्देश्य, और मैदान में खेल रहे हैं तो ये क्या हो गया? विधेय। ऐसी गीता किताब पढ़ रही है, तो गीता क्या हो गई? उद्देश्य, किताब पढ़ रही है तो ये हो गया विधेय। तो इसी तरीके से आपको उद्देश्य और विधेय का क्लियर हो गया होगा। अब हम आगे बढ़ते हैं, समझते हैं वाक्य के प्रकार। वाक्य के अर्थ के आधार पर आठ प्रकार होते हैं, मतलब आठ भेद होते हैं। पहला है कथनात्मक वाक्य। जैसे किसी वस्तु या किस व्यक्ति की स्थिति का बोध कराने वाले जो वाक्य होते हैं वो क्या कहलाते हैं? कथनात्मक वाक्य कहलाते हैं। जैसे छात्राएं नृत्य कर रही हैं। अब मुझे बताओ छात्राएं किस स्थिति में है, कौन सी स्थिति है? तो नृत्य की स्थिति में है, तो ये क्या हो जाएगा? कथनात्मक वाक्य हो जाएगा। नेक्स्ट है नकारात्मक वाक्य। नकारात्मक वाक्य क्या होते हैं? जिसमें कार्य के ना होने का बोध हो। जैसे तुम स्कूल मत जाओ, तुम स्कूल मत जाओ, ठीक है। तो यहाँ पे मत क्या करा दिखा रहा है? नकारात्मक नकारात्मकता दिखा रहा है, इसीलिए ये जो वाक्य हो गया नकारात्मक वाक्य हो गया। इसमें नहीं, ना, मत का प्रयोग होता है ऐसे वाक्यों में, ठीक है। नेक्स्ट है आज्ञार्थक वाक्य। जिन वाक्यों में आज्ञा व निर्देश का भाव प्रकट हो, जैसे कल अवश्य आना, तो यहाँ पे निर्देश मिल रहा है। आप बाहर बैठिए, ये भी निर्देश मिल रहा है, ठीक है। तो ये चीज क्या हो गई यहाँ पर? आज्ञार्थक या आज्ञार्थक वाक्य हो गया यहाँ पे, ठीक है। नेक्स्ट है प्रश्नवाचक वाक्य। जिन वाक्यों में प्रश्न किया जाता है, ठीक है। अब जैसे तुम्हारा क्या नाम है, तुम कहाँ रहते हो, इस तरीके से प्रश्न किया जाए तो यहाँ पर जो है ये कहलाता है प्रश्नवाचक वाक्य। नेक्स्ट है इच्छावाचक वाक्य, जिसमें इच्छा, आशा और आशीर्वाद को व्यक्त करने वाले जो वाक्य होते हैं वो आपके इच्छावाचक वाक्य कहलाते हैं। जैसे आपकी यात्रा शुभ हो, आपकी यात्रा मंगलमय हो, दीर्घायु हो, इस तरीके के जो शब्द होते हैं वो इच्छावाचक वाक्य कहलाते हैं। नेक्स्ट है संदेहवाचक वाक्य। जिन वाक्यों में संदेह की भावना हो, जैसे शायद आज वर्षा हो, शायद आज वर्षा हो, शायद यूज हो गया, संभावना बन रही है। शायद वह कल आ जाए, शायद अब लॉकडाउन खत्म हो जाए। तो कहने का मतलब यह है कि संदेहवाचक वाक्य है, इसमें शायद मतलब कुछ क्लियर नहीं हो रहा है। नेक्स्ट है विस्मयवादी बोधक, आश्चर्य, शोक, घृणा आदि के भाव व्यक्त हो, ठीक है। जैसे आहा कितना सुंदर घर है, ठीक है, तो इसमें आश्चर्य हो गया। तो इस तरी तरीके से और भी सारे कई विस्मय बोधक वाक्य होते हैं।
तो ये जो यहाँ पे विस्मय बोधक शब्द आ जाए, आश्चर्य, शोक, घृणा आदि को व्यक्त करने वाले वाक्य यहाँ पे आ जाए तो वो विस्मय विस्मय आदि बोधक वाक्य कहलाते हैं। नेक्स्ट है संकेतवाचक। किसी न किसी शर्त की पूर्ति का जिसमें विधान किया जाए तो वो संकेतवाचक कहलाते हैं। जैसे यदि वर्षा हुई तो फ़सल अच्छी होगी, मतलब फ़सल अच्छी होना किस पे डिपेंड कर रहा है, वर्षा पे। तो मतलब यहाँ पे शर्त क्या है, फ़सल तभी अच्छी होगी जब वर्षा होगी। तो इसीलिए जिसमें शर्त की पूर्ति का विधान हो वो संकेतवाचक वाक्य कहलाता है। नेक्स्ट अब हम आ जाते हैं रचना के आधार पर वाक्य। देखो ये चीज़ आपकी इंपॉर्टेंट है, ये चीज़ आपकी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इससे आपके एग्जाम में क्वेश्चन बन जाते हैं, तो इनको हमें ध्यान से समझना है। तो देखो सरल वाक्य क्या होता है, जिन वाक्यों में एक या अधिक कर्ता तथा एक या अधिक क्रिया हो उसे सरल वाक्य कहते हैं। देखो कहने का मतलब यह है, जिन वाक्य में सिर्फ और सिर्फ कर्ता क्रिया हो, कर्ता हो और क्या हो, क्रिया हो, जिसमें कहने का मतलब यह है जो कंजक्शन वाले वाक्य होते हैं, वाक्यों को जोड़ने वाले शब्द जो होते हैं, ठीक है, वाक्यों को जोड़ने वाले जो शब्द होते हैं वो आपके प्रेजेंट नहीं होंगे। जैसे और प्रेजेंट नहीं होगा, तथापि, किंतु, परंतु, या, अथवा, ये सब प्रेजेंट नहीं होंगे इसमें, ये सब जो है इसमें उपस्थित नहीं होंगे, तो वो हमारे सरल वाक्य कहलाते हैं। सरल वाक्य का मतलब यही होता है, सीधे क्या हो इसमें, क्या हो, कर्ता हो, क्रिया हो और कर्म हो, तो ये चीजें क्या होती हैं आपकी सरल वाक्य कहलाती है। जैसे देखो राधा गाना गा रही है, सिंपल सिंपल समझिए, तो राधा में एक कर्ता हो गया और यहाँ पे देखो गाना गाना विधेय का विस्तार हो गया और यहाँ पे क्रिया हो गई, तो इसमें कर्ता, विधेय का विस्तार और क्रिया हो, सिंपल, और कुछ भी ना हो, ठीक है, तो वो हमारे क्या कहलाते हैं, सरल वाक्य कहलाते हैं। इतना समझ लीजिए। जैसे राधा और कुसुम खाना खा रही हैं, तो यहाँ पर देखो, यहाँ पर सिंपल सा राधा और कुसुम क्या हो गए आपके, कर्ता हो गए, खाना खा रही हैं, तो क्या हो गई, क्रिया हो गई। सिंपल सिंपल से वाक्य होंगे इसमें, ठीक है। तो आपको ये समझ में आ गया होगा जिसमें क्या हो, कर्ता, क्रिया और कर्म हो, केवल सिर्फ और सिर्फ, और कोई भी वाक्यों को जोड़ने वाले शब्द ना हो। मतलब जोड़ने वाले शब्द का मतलब क्या होगा, समुच्चय बोधक अव्यय ना हो, जैसे ये ये चीज ना हो, कौन कौन से, जैसे जिसका, उसका, जिससे कि, तो, चूंकि, जिससे कि, इसलिए, ये सब नहीं होंगे, तो वो क्या कहलाएँगे, हमारे सरल वाक्य कहलाएँगे। अब हम आ जाते हैं मिश्रित वाक्य पे। मिश्रित वाक्य में क्या होगा, इसमें वाक्य में जब दो क्रिया होंगी और बाद वाली क्रिया पहली वाली क्रिया पर निर्भर हो या आश्रित हो, तो ये कहलाते हैं मिश्रित वाक्य। ये चीज ध्यान रखना है आपको, इसमें दो क्रियाएँ होंगी और बाद वाली जो क्रिया होगी वो पहली वाली क्रिया पर क्या होगी, आश्रित होगी। ये चीज ध्यान रखनी है। अब देखो यहाँ पे एक चीज और इसका पॉइंट है पहचानने का कि इसमें समुच्चय बोधक अव्यय होंगे, जैसे ज्यों त्यों, जैसे वैसे, जिसका, उसका, जिससे, उससे, की, तो, चूंकि, ताकि, जिससे कि, इसलिए। ये समुच्चय बोधक शब्द आप पहचान लो, इन शब्दों को पहचान लो। ये शब्द अगर मिल जाए कहीं भी तो आप आंख बंद करके मिश्रित वाक्य लगा देना, ठीक है। तो इसमें दो चीजें होंगी पहचानने की कि जो बाद वाली क्रिया होगी वो पहली वाली क्रिया पर निर्भर होगी और इसमें समुच्चय बोधक शब्द होंगे जो आपकी स्क्रीन पर दिख रहे हैं, आप उनको लर्न कर लेना, ठीक है।
नेक्स्ट देखो, अब यहाँ पे एग्ज़ाम्पल देख लेते हैं। श्याम ने कहा कि वह कल कानपुर जाएगा, तो यहाँ पे एक तो पहचान होगी की आ गया, तो भाई यहाँ पे की को देख करके आप लगा दो कि ये मिश्रित वाक्य होगा। दूसरा क्या होगा कि श्याम ने कहा कि कि वह कल कानपुर जाएगा, तो यहाँ पर देखो प्रथम क्रिया क्या हो गई, कहा, द्वितीय क्रिया क्या हो गई, जाएगा। तो यहाँ पर देखो जाना किस पर निर्भर करेगा, कहने पर। भाई अगर वो नहीं कहता तो वो जाता नहीं, ठीक है। श्याम ने कहा है तभी तो वो जा रहा है, तो द्वितीय क्रिया प्रथम क्रिया पर निर्भर करेगी। यहाँ पे देखो सूरज निकला इसलिए अंधेरा हो गया, तो यहाँ पे एक तो इसलिए से पहचान जाओगे, अगर इससे भी नहीं पहचान पाओ तो आप देखो दो क्रिया आ रही है, निकलना और अंधेरा भागना। तो अंधेरा कब भागा, अंधेरा कब भागा, जब सूरज निकला, मतलब दूसरी वाली क्रिया पहली वाली क्रिया पर निर्भर कर रही है, ठीक है। यदि बारिश होगी तो, या तो तो से पहचान लो, तो से नहीं पहचान पा रहे हो तो यहाँ पे क्रिया देखो, क्रिया यहाँ पे है बारिश होना और फसल अच्छी होना। फसल अच्छी कब होगी, जब बारिश होगी, इसीलिए दूसरी वाली क्रिया पहली वाली क्रिया पर निर्भर कर रही है, तो यहाँ पर भी क्या होगा, ये मिश्रित वाक्य होगा। नेक्स्ट है संयुक्त या जटिल वाक्य। अब यहाँ पे देखो, दो या दो से अधिक सरल या मिश्र वाक्य या उपवाक्य जब समुच्चय बोधक अव्यय जैसे और, वा, अथवा, तथापि, किंतु, परंतु, लेकिन, वरन, बल्कि आदि से जुड़े हों तो वे संयुक्त वाक्य या जटिल वाक्य कहलाते हैं। यहाँ पे देखो ये चीज आपको याद करनी पड़ेगी, ये जो समुच्चय बोधक अव्यय है ना, ये आपको याद करने पड़ेंगे तभी आप पहचान पाओगे। जैसे मैं पढ़ रहा हूँ और तुम लिख रहे हो, तो यहाँ पे और आ गया तो और से पहचान लोगे, ये क्या हो जाएगा, संयुक्त और जटिल वाक्य। इसमें एक चीज और भी, अगर दो क्रिया आ रही हैं लेकिन दूसरी वाली क्रिया जो होगी वो पहली वाली क्रिया पर निर्भर नहीं करेगी, ये चीज ध्यान रखनी है, जैसे कि ये मिश्रित वाक्य में कर रही थी, ठीक है। तो यहाँ और से पहचान जाओगे, यद्यपि मैं वहाँ नहीं था तथापि पूरी घटना बता सकता हूँ, तो यहाँ पे तथापि जो आ गया यह आपका शो कर रहा है कि ये संयुक्त या जटिल वाक्य है, क्योंकि यहाँ पे मैंने बताया कि तथापि समुच्चय बोधक अव्यय है जो संयुक्त या जटिल वाक्य को बताता है, तो ये समुच्चय बोधक अव्यय आप याद कर लो। सूरज निकला और अंधेरा भाग गया, तो यहाँ पे और आ गया, तो ये क्या हो जाएगा आपका संयुक्त वाक्य हो जाएगा, ठीक है। तो आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही। आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको समझ में आया होगा, और जो मैंने आपको बताया है कि सरल वाक्य, मिश्रित वाक्य, संयुक्त वाक्य, ये तीन चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है इस चैप्टर में, क्योंकि इनसे ही प्रश्न बनता है। तो समुच्चय बोधक अव्यय को आप याद कर लीजिएगा कि जटिल वाक्य या संयुक्त वाक्य समुच्चय बोधक अव्यय ये होते हैं, इनको याद कर लेना, और बाकी जो आपके मिश्रित वाक्य के ये होते हैं। मिश्रित वाक्य में एक पहचान और भी हो जाती है कि दूसरी वाली क्रिया पहली वाली क्रिया पर निर्भर करती है। तो आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, have a nice day.